सर, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत R9tv पर।
जी धन्यवाद।
सर, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि Bjp ने जितनी अच्छे से जीत हासिल की है और दिल्ली से लेकर लखनऊ तक में दबदबा है, तो अब आपकी क्या रणनीति है और अब क्या लोगों के लिए आप करने वाले हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को जो चुनाव में एक बड़ी जीत मिली है, निश्चित रूप से नरेंद्र मोदी जी के ऊपर इस देश के लोगों का भरोसा है। और आज जिस प्रकार से इस बार लोगों ने जाति, पंथ, मजहब, भाषा, सेक्स से ऊपर उठकर जिस प्रकार से नरेंद्र मोदी जी को अपना समर्थन दिया है, ये कहीं ना कहीं जिस प्रकार से एक पिछले लंबे समय से इस देश के आम लोगों की जो उपेक्षा हो रही थी, ये उसका कहीं ना कहीं ये परिणाम है। तो निश्चित रूप से ये पहली बार देखने को आया है कि एक सरकार के पक्ष में लोगों ने मतदान किया। तो मैं समझता हूँ कि ये आने वाले दिनों में ये मोदी जी का जिस प्रकार से आम जनों का जो सशक्तिकरण, जो इस देश के गरीब, शोषित, वंचित, पीड़ित, दबे, कुचले, पिछड़े, तो इन इन इनको किस प्रकार से विकास की धारा में जोड़ा जाए, ये उनका लक्ष्य है। और हमारी जितनी भी सरकारें इस देश में काम कर रही हैं, प्रदेश की सरकारें, चाहे उसमें उत्तर प्रदेश की सरकार हो या अन्य किसी प्रदेश की सरकार हो, सबका सिर्फ एक ही लक्ष्य है कि अंतिम व्यक्ति को आगे के पायदान के ऊपर लेकर आना।
सर, पीएम ने अभी कुछ टाइम पहले कहा था कि हर एक छोटे-छोटे राज्य में एक्सपोर्ट हब होना चाहिए, तो Kannauj को हम कब एक्सपोर्ट हब के उसमें देख सकते हैं?
देखिए, अभी Kannauj में काफ़ी हम, जैसा कि मैंने कहा, काफ़ी काम किए जाने की आवश्यकता है। चूँकि पिछली सरकारों के, के ध्यान न देने के कारण से, उदासीनता के चलते ये Kannauj के इस उद्योग का बड़ा नुकसान हुआ है। और आज दुनिया में तमाम सारे देश जो हैं वो कहीं ना कहीं परफ्यूमरी के लाइन में बहुत आगे बढ़ गए हैं, चाहे फ्रांस है, चाइना है, अमेरिका है। तो इस प्रकार से अब Kannauj पे हम लोग प्रयास कर रहे हैं। तो आने वाले दिनों में जब Kannauj खुद में अपने आप में एक सेंटर बन जाएगा और यहाँ से बड़े तादाद में, चूँकि एक्सपोर्ट तो आज भी होता है, लेकिन जे जिस तादाद में एक्सपोर्ट होना चाहिए उस तादाद में Kannauj से नहीं होता है।
तो ये थी हमारी ख़ास बातचीत Kannauj के Sansad के साथ। आपने देखा हमने किन मुद्दों पर बात की, विकास को लेकर बात की। मैं फराह खान, कैमरा पर्सन केसर के साथ R9tv.